हेलो गाइस, मैं हूं JAY CHOUDHARY और आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूं Mahindra XUV 300, जो कि महिंद्रा की एक जोरदार compectsuv है। इस सेगमेंट में सेफ्टी के मामले में ये गाड़ी बेस्ट है। ग्लोबल एनकैप रेटिंग में 5 स्टार रेटेड है और इस सेगमेंट में ये कॉम्पीट करती है टाटा नेक्सॉन, ब्रेजा, सेल्टोस और क्रेटा से। और ये इसका W6 वेरिएंट। टोटल गाड़ी में 4 वेरिएंट्स आते हैं, W4, W6, W8 और W8 ऑप्शनल। और अभी हमारे पास है इसका Napoli Black कलर, बहुत ही मस्त लगता है ये। और ये पेट्रोल इंजन वाली है, मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का भी ऑप्शन रहता है। और इस गाड़ी में कुछ एसेसरीज भी लगी हुई है, वो भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। और दोस्तों अभी मैं आया हूँ झाबुआ के महिंद्रा शोरूम Amber Automotive पर। महिंद्रा की कोई सी भी गाड़ी से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा और मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है। तो फटाफट से वॉक राउंड स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वॉक राउंड स्टार्ट करते हैं फ्रंट से। तो एकदम बोल्ड एसयूवी लगती है ये। और हेडलाइट्स की बात करें तो इसमें नॉर्मल हेलोजन बल्ब मिलता है और यहाँ टर्न इंडिकेटर्स और यहाँ क्रोम वर्क करा गया है, एसेसरी का पार्ट है ये। नीचे यहाँ फॉग लैंप, ये भी एसेसरी का पार्ट है। और ये है गाड़ी की ग्रिल जिस पर क्रोम फिनिश दी गई है, बहुत ही बढ़िया लुक है इसका। बीच में महिंद्रा का पुराना लोगो मिल जाता है। नीचे यहाँ पर बम्पर और इंजन गार्ड भी अवेलेबल है। और टायर्स की बात करें तो गाड़ी में स्टील व्हील्स मिलते हैं, 16 इंच के ट्यूबलेस टायर्स मिलते हैं और साथ ही में व्हील कवर्स भी मिल जाते हैं। और फेंडर पर टर्न इंडिकेटर दे रखा है, ORVM पर देते तो और बढ़िया रहता। और ORVM पर क्रोम की फिनिशिंग लगाई है, एसेसरी का पार्ट है ये। और ये है गाड़ी का साइड प्रोफाइल लुक। डायमेंशंस देख सकते हैं आप स्क्रीन पर। 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है और 2600 mm का व्हील बेस दे रखा है। और साइड मिरर्स पे डोर वाइजर लगाए हैं, एसेसरी पार्ट है ये। और यहाँ भी क्रोम फिनिश लगाई है, डोर हैंडल्स पर भी क्रोम, दोनों ही एसेसरी पार्ट है। और यहाँ नीचे भी क्रोम फिनिश, ये भी एसेसरी पार्ट है। और ये फ्यूल लिड यहाँ से ओपन नहीं होती है, गाड़ी के अंदर स्विच दे रखा है। 42 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। और यहाँ ब्लैक में रूफ रेल्स मिल जाती है और रूफ पर नॉर्मल एंटीना ऑफर करा है। तो दोस्तों ये है रियर प्रोफाइल का लुक।
टेल लैम्प्स की बात करें तो एलईडी में मिल जाते हैं, साथ ही में टर्न इंडिकेटर्स दे रखे हैं। पूरे सेटअप के आसपास क्रोम वर्क करा गया है, ये एसेसरी का पार्ट है। और यहाँ नीचे रिफ्लेक्टर, यहाँ भी क्रोम फिनिश लगाई है, ये भी एसेसरी का पार्ट है। यहाँ XUV300 की बेजिंग दे रखी है। बम्पर पे टू पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। तो दोस्तों अब बूट ओपन करके देखते हैं। हाइड्रोलिक सिस्टम के साथ में दे रखा है टेलगेट। यहाँ एक ग्रेब हैंडल मिल जाता है और ये पार्सल ट्रे रिमूव भी कर सकते हैं इसे। और ये है इसका बूट स्पेस, 259 लीटर्स का बूट स्पेस मिल जाता है। compectsuv के हिसाब से बढ़िया बूट स्पेस है। और ये टूल किट वगैरह मिल जाती है। और इसके नीचे स्पेयर टायर दे रखा है, स्टील व्हील। और सेकेंड रो की सीट्स फोल्ड भी हो जाती है, बेंच फोल्डिंग सीट्स है। यहाँ लीवर दे रखा है, इसे पुल करके फोल्ड कर सकते हैं। अभी आपको फोल्ड करके भी बताएंगे। तो आप सीट्स फोल्ड करते हैं, ऐसी कुछ हो जाती है सीट्स फोल्ड। फोल्ड करने के बाद अच्छी खासी स्पेस मिल जाती है। तो दोस्तों ये है गाड़ी की स्मार्ट की, फ्लिप की मिल जाती है। इसमें थ्री बटन्स दे रखे हैं, लॉक बटन, अनलॉक बटन और बूट अनलॉक करने के लिए बटन, दोनों ही स्मार्ट कीज मिल जाती है। तो दोस्तों अब चलते हैं इंटीरियर में। तो ऐसा कुछ है फ्रंट डोर का लुक। डोर काफ़ी वाइड ओपनिंग है, गाड़ी में से चढ़ने उतरने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और यहाँ पावर विंडो के स्विचेस मिल जाते हैं। ड्राइवर साइड का वन टच डाउन ऑफर करा है, पर वन टच अप नहीं मिलता है। और यहाँ सेंटर लॉकिंग के बटन दे रखे हैं। और यहाँ ओ आर वी एम के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। O R V M electrically adjustable है पर फोल्डेबल नहीं है। और डुअल टोन कलर में डोर्स मिल जाते हैं, काफ़ी बढ़िया लगते हैं ये। यहाँ एक ट्विटर दे रखा है, यहाँ स्पीकर, नीचे एक कप होल्डर, एक बोतल होल्डर और कुछ स्पेस, और यहाँ रिफ्लेक्टर मिल जाता है। और ये स्टीयरिंग व्हील का लुक, स्टीयरिंग में टिल्ट एडजस्टमेंट अवेलेबल है पर टेलीस्कोपिंग नहीं है। यहाँ पर ऑडियो एंड कॉलिंग कंट्रोल्स मिल जाते हैं और क्रूज कंट्रोल नहीं मिलता है इस वेरिएंट में। यहाँ महिंद्रा का लोगो दे रखा है और गाड़ी में डुअल एयरबैग्स मिल जाते हैं। एक बार गाड़ी का हॉर्न भी चेक करते हैं, डिसेंट साउंड है। और यहाँ हेडलाइट के कंट्रोल्स मिल जाते हैं और लेफ्ट हैंड साइड में वाइपर के कंट्रोल्स। और यहाँ नीचे आइडल स्टार्ट स्टॉप बटन दे रखा है और हेडलैम्प लेवलर मिल जाता है। और यहाँ एक एसी वेंट और दोस्तों ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का लुक, यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में आरपीएम मीटर, बीच में एमआईडी और बाकी स्पीडोमीटर मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ टू एसी वेंट्स मिल जाते हैं, बीच में इंफोटेनमेंट सिस्टम, छोटी सी एक स्क्रीन दे रखी है, बाकी टच स्क्रीन वगैरह नहीं मिलती है, आफ्टर मार्केट आप इंस्टॉल करा सकते हैं। यहाँ पर हैजार्ड लैम्प का स्विच दे रखा है, यहाँ टेम्परेचर का स्विच और मैनुअल एसी कंट्रोल्स मिलते हैं और यहाँ कुछ बटन्स मिल जाते हैं और यहाँ यूएसबी पोर्ट, ऑक्स पोर्ट और नीचे एक ट्वेल्व वाट का सॉकेट मिल जाता है। यहाँ पर कुछ स्टोरेज स्पेस मिल जाती है और ये six speed manual transmission gear box और ये हैंड ब्रेक, यहाँ पर थ्री कप होल्डर्स मिल जाते हैं। तो अब चलते हैं साइड पैसेंजर की तरफ। डोर पर पावर विंडो का स्विच मिल जाता है, यहाँ पर कॉइन वगैरह रख सकते हैं और यहाँ प्लास्टिक मिलता है, सॉफ्ट टच नहीं मिलता है कहीं भी। यहाँ पर स्पीकर दे रखा है, यहाँ ट्विटर, नीचे बोतल होल्डर्स और कुछ स्पेस और रिफ्लेक्टर। यहाँ पर कुछ स्टोरेज स्पेस मिल जाती है, मोबाइल वगैरह रख सकते हैं। और ये ग्लव बॉक्स, अंदर अच्छी खासी स्पेस मिल जाती है। और यहाँ एक ऐसी वेंट दे रखा है। और ये है साइड पैसेंजर का सनशेड। यहाँ वैनिटी मिरर और लैम्प दोनों ही मिल जाते हैं। यहाँ ग्रैब हैंडल मिल जाता है। और ये ड्राइवर साइड का सनशेड, यहाँ भी वैनिटी मिरर और लैम्प ऑफर करा है। और यहाँ पर टू केबिन लैम्प्स मिल जाते हैं हेलोजन में। और यहाँ सनरूफ का स्विच, वन टच कंट्रोल्स मिल जाते हैं। बाकी सनरूफ की साइज़ अच्छी मिल जाती है। इसका कवर मैनुअली ओपन और क्लोज करना पड़ता है। यहाँ एक सनग्लासेस होल्डर मिल जाता है और I R V M manually adjustable है। तो दोस्तों फ्रंट रो की सीटिंग एंड कंफर्ट की बात करें तो फैब्रिक अपहोल्स्ट्री में सीट्स मिलती है, हेडरूम भी यहाँ अच्छा खासा मिल जाता है, केबिन भी काफ़ी स्पेशियस है, बाकी सीट की कुशनिंग भी ठीक है, कंफर्टेबल भी है सीट्स। तो दोस्तों अब चलते हैं सेकेंड रो में। तो ऐसा कुछ है रियर डोर का लुक। ये डोर भी वाइड ओपनिंग है। यहाँ पर स्पीकर मिल जाता है, यहाँ पावर विंडो का स्विच दे रखा है। यहाँ भी सिर्फ प्लास्टिक का यूज़ करा है, सॉफ्ट टच नहीं है कहीं भी। और नीचे बोतल होल्डर और कुछ स्पेस। तो दोस्तों अब चलते हैं अंदर।
तो दोनों ही सीट्स में पॉकेट्स मिल जाती है। यहाँ रूफ लैंप, यहाँ ग्रैब हैंडल विथ हुक, यहाँ भी ग्रैब हैंडल मिल जाता है। और ये है डैशबोर्ड का लुक सेकंड रो से। बाकी सेकंड रो की स्पेस की बात करें तो बढ़िया नी रूम मिल रहा है, थाई सपोर्ट भी ठीक है, अच्छा खासा हेडरूम मिल जाता है। बाकी सेकंड रो में दो बड़े लोग और एक बच्चा आराम से बैठ सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और यहाँ टू फिक्स्ड हेडरेस्ट मिल जाते हैं। तो दोस्तों अब इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये है 1.2 लीटर का 3 सिलेंडर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन जो प्रोड्यूस करता है 109 B H P of power and 200 N M of torque और इसका माइलेज 17 के एम पी एल के आसपास का है। और प्राइस की बात करें तो एक शोरूम प्राइस है 10 लैक्स और ऑन रोड प्राइस के लिए आप Amber Automotive पर कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा और मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अच्छी लगी हो तो भाई चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.